एक जंगल में एक बहुत ही सुंदर आबादी रहती थी। वहां के पेड़ पौधों की हरियाली, फूलों की खूबसूरती और पक्षियों के सुरीले गाने ने जंगल को एक स्वर्ग सा बना दिया था। जंगल में एक बहुत ही बुद्धिमान और होशियार खरगोश रहता था। उसका नाम था बुद्धिमान। एक दिन बुद्धिमान खरगोश जंगल में घूम रहा था। तभी उसने देखा कि एक बहुत ही भयंकर शेर उसके पीछे है। बुद्धिमान खरगोश डर कर जल्दी जल्दी दौड़ने लगा। वह शेर से बचने के लिए विवेकपूर्ण चालें चलता रहा। फिर भी उसके पीछे शेर थोड़ी ही देर में उसे पकड़ लिया। शेर खरगोश को अपनी तलवार से मारने को उत्सुक था, परंतु खरगोश ने शेर को बोला, महाराज, कृपया मुझे मारने से पहले सुनिए, मैं आपकी सेवा कर सकता हूं। शेर ने हंसते हुए पूछा, तू मेरी सेवा कैसे कर सकता है? खरगोश ने कहा, मुझे आपकी शक्ति और साहस के लिए जानता हूं। मैं आपकी मदद कर सकता हूं जब भी आप मुझसे आवश्यकता महसूस करें। शेर ने सोचा और फिर उसने कहा, ठीक है, तू मेरे साथ रहेगा, परंतु अगर तूने मेरी विश्वासघात किया तो तेरा सामान्य होने के लिए इसी जंगल से बाहर निकाल दूंगा। इसके बाद शेर और खरगोश एक दूसरे के साथ जंगल में रहने लगे। शेर को खरगोश की बुद्धिमत्ता और ताकत पर भरोसा हो गया। वह खरगोश को अपना साथी मानने लगा। जंगल में दिन बीत रहा था। एक दिन जंगल में बहुत ही तेज हवा चल रही थी। जंगल के पेड़ पौधों की हरियाली हिल रही थी। पक्षियों के शोर में बारिश की गुहार सुनाई दे रही थी। उस दिन शेर को जंगल की एक गुफा में अपनी शांति की नींद सोते हुए भगवान वायु ने उसे जड़ से हवा में उड़ा दिया। शेर बहुत दूर उड़ा और फिर वह गहरी गहरी नींद सोते हुए अपनी गुफा में लौट आया। इस घटना से शेर ने खुद को अपमानित महसूस किया। उसने खरगोश को धन्यवाद दिया क्योंकि वह उसकी जान बचा लिए थी। इसके बाद शेर और खरगोश की मित्रता में और भी मजबूती आई। वे जंगल में हमेशा साथी बने रहे और हर मुश्किल को साथ मिलकर पार किया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि मित्रता और साझेदारी में शक्ति होती है और अगर हम एक दूसरे का साथ देते हैं तो हम किसी भी मुश्किल का सामना कर सकते हैं। शिक्षा। इस कहानी में हमने देखा कि खरगोश और शेर की मित्रता कैसे जंगल में एक दूसरे के साथ साझेदारी करके अपने लक्ष्य को हासिल किया। मित्रता में विश्वास रखना और एक दूसरे के साथ मदद करना हमें सफलता की ओर ले जाता है।